जी आएकू नाजरीन असाहिक दफावल आ गए हैं और जैसे कि आपको बता है मैं हूँ आपकी होश अजरी गिलानी और में साथ मौजूद है उमर जाफरी और मैं ये भी कहना जाओंगी कि अभी आपको पता है कुछ देपर हमाई साथ लाइबा अली मौजूद थी जो एक बहुत ही खुबसूरत पॉप सिंगर है और क्लासिकल भी गाती है और नूर जहान के सांग्स को भी बहुत पसंद कई थी है और उनसे हमने उनकी आवाज में लाइब गाना भी सुना उनके पाकेज भी देखा तो जी अब हमारे साथ कौन मौज़े है और जैसे कि हम लोगों ने आपको ब्रेक पे जाने से पहले बताया था कि हमारे बद्दों बहुत ही शक्सियात मौजूद होंगी हमारे स्टूडियो में और उनसे बात होगी कुछ मैर्डिकल के हวाले से एकोछ जरनल हैल्थ के हुआले से हायजीन के हुआले से और आज कर लोगों के वैसे तो बहुत से मसाईल है माशाला बहुत सीनर परस्नालिटी है वी हाव मेजर जरनल रिटायर शाहिद काजी साहब ही देंटिस्ट एंवरी सीनियर देंटिस्ट इनसे बात करेंगे सर आपको खुशामदेद कहते है स्लाम अलेकुम और सुब बखेर रोही और आपको सर माशच चाहते हैं कि आपके आज शडूल को डिस्टरब करके आपको यहाँ इन्वाइट किया हमने बहुत शुक्रिया सर एंद इसके लावा हमारे पास एक और परस्नालिटी माँदू है अपने दिखा घंड को यहाँ झालिवुट की काफी मिश्यूर फिल्म है यहाँ जिसके अदर जा। जान त्रवल्ट का फेस जो निकलास केश बिल्कुम की लाईगा जाते है वह काम होता वह और फ्लस्टिक सिर्जण गाता है but there's nothing, no fancy tricks over here, we have a very pleasing personality, very nice person, Dr. Humayun Mehman sahab, he's a plastic surgeon, उनको खुशामदेद कहते है, Assalamualaikum sir, Assalamualaikum sir, Sir, कैसे हैं आप, how are you doing today, बर्कुल ठीक ठाक, फाइन ठीक ठाक, सुबा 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 तोईसी रूटीन आपकी अपकी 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 डिस्टर्ब होई होगी, काफी लोगों को डिस्टर्ब किया, सर को अपकी अपकी जाने माना चाहेंगे, सबसे पहले तो ये बताईए के what is oral hygiene, हम लोग बिल्कुल ख्यार नहीं करते हैं, काया पया उसके बाद अराय हरा है, फोगं जाकने भराँ परते रहे हरात को बगरर्ष जादेश अपके होगे ही, आपके oral cavity मुख के टांटों की सफाही को oral hygiene क्याते है, तो अगर सुबा शार्भा सुबा शाम टुट्ष करेंगें या मस वाक करें और पांच फकत अगर वुजू करें तो वह वैसे ही नैचरली क्लीन रहेंगे तो अगर उसको निगलेक्ट करेंगे हम तो एक डेंटल केरी जिसको कीडा कहते हैं उसमें वो सेटन हो जाते हैं और दूसरा अगर और निगलेक्ट करेंगे तो परिडांटल डिजीज जो के सुपोर्टिंग टिशू है हमारे दांतों के मुसूरे और गांस उन में इंफ्लमेशन हो जाएगी उनकी डिजीज हो जाएगी और बैसी भी डॉक्टर साब मैं भी आपसे कुछ पूछा चाहूंगे अपने वियर्स के साथ भी शेयर करने चाहूंगी कि मैं डेंट्री के हवाले से कुछ पर रही थी कुछ सच्छा पहले तो उसमें लिका हमता है और आपको हाएगी थी तो आपको हाँड दीजीज भी हो सकते हैं। तो इस तात्रूव बैसिकली देर आर कंडिशों जहां पे इस रिलेट टो इस रिलेट टो इस रिलेट तो इस प्राइब जो डाइग्नोस करता है कि परसन इस वल्नरेबल तो डिजीज दे हाट बिल्कुल, बिल्कुल अजय हम रखान में अब रखर अब बिल्कुल उनकी तब शलते देर से प्लास्टिक सर्जरी की बात हो रही थी उमर आज कल वैसी आप देखो लोग करवा रहे हैं हमारे सेलेटीज भी नाग चेंज करवा रहे हैं हो चीजे तो होती रहती हैं लेकिन जो हमारे इमर्जन्सी हो बहुत फेटल एक्सिदेंस होते हैं उनको किस तरह से ट्रीट करते हैं एक लिए प्लास्टिक सर्जरी कर आप देखे तो इसमें दो मेजर कॉंपोनेंट्स होती हैं एक होता है कॉस्माटिक विच इस प्रॉबली बाउट फाइफ परसंट जा 10 परसंट 90 परसंट इस सर्जरी जिसमें ऐक्सिदेंट के बाद कैंसर के बाद बरन्स के बाद और हैंड निग्रीज के बाद आप डुबार ही कंस्ट्रक्ट करते हैं लिक खुदाने कास्तर बरन हो जाए तो आपने उस टिश्यू को दुबारा रिपलेस करना होता है लेकिन आप जैसे टीश आफ क की बात कर रहे हैं जिसमें एक खास टिशू हट जाता है और आपको वो रिप्लेस करना होता है आप उसके साथ वाले एजेसंस के जैसे नेबर होते हैं उदर से आप चीज थोड़ी सी लेके उसको मॉबलाइज करके उसको दुबारा कवर करते हैं क्योंकि अगर उसके नीचे आपके लेट से यह तेंडन जो के आपके उंगियों को या हाथ पैर को हिलाते हैं या बोन अगर एक्सपोज हो जाए उसको अगर आप कवर नहीं करेंगे तो उस जगह को फाइनली काटना पड़ जाता है तो उसमें इस इस अबेक तिंग जिसमें एमरजंसी में पिछले द को एक्सप्लोर किया तो उनके यहां कट लगा हुआ था चेहरे पर और यहां तक गया हुआ था ठीक कोई मेजर वो नहीं थे अंडर लाइंग टीशु डामेज नहीं था सारे शीशे अंदर पड़े हुए थे अब शीशे ऐसी चीज़ जो एक्सरे में नजर नहीं आता अग को जो सबसे पहले चीज़ सिखाए जाती है वो होता है तू हाउ तू तू अट्रामा हमें सिर्फ यह कॉंसेट होता है कि उसको जब आप ट्रीट करें तो जब एंड में जब आप क्लोजिंग करें आइसिंग ऑन दग यह होती कि आप उसको इस तरीके से यह अप्रोच करें या क्लोज करें कि वो स्कार नजर तो फिर भी आएगा लेकिन वो ऐसे फोल्ड में आजाए कि आपको फिर्स इंपक्त में वो पता ना चले कि इसको कट आया है या नहीं आया लेट से आपके बाद जो क्रीज लाइन होती है या जहां पे एक कॉस्माटिक यूनिट से दूस प्लासिक यूनिट में लगाना चाहिए क्यूंके दे आद फर्स लाइन आफ जो होती है जो के पेशेंट को देखते हैं उनको पता होना चाहिए कि स्टिचिंग कैसे करते हैं अनफॉचिनेटली पाकिस्तान में तो बिलकुल नहीं बाहर फिर भी बहुत ज्यादा है बाहर आपका जो एक यूनिट होता है अलमुस हर में शौस्पिल में गुता है और वही डील करता है और या जो डॉट्टर वहां पे जिननों ने च्हें महीं दो इसमें क्याभिया करते हैं तो ट्रामा को डील करना इस फुर्स बमसे परेबिर का को स्मूस्माटिक सर्च जी तो व वह बाद की बात होती है बहुत सारे और ऐसे अजिंट्स होते हैं जब देगी कि जब नवाले को चुव कर रहे होते हैं कहते हैं कि at least minimum एक नवाले को 25 times चुव करना चाहिए Is that true? नहीं, we should take some time to chew the food और जो श्लाइवा है वो उसके साथ इंटरेक्ट करके It helps in the digestive process of the food Right So proper chewing helps the digestive system to digest और अवर बिलकुल, जी जी So if we just swallow the food, we are not helping our digestive system अजब सादा अपने बर्डन उसके ओपर ख़रती है अजब बताये मीठा किस हद तक खतरनाक है हम भूरी कौम जो है शुकर कितनी महंगी होगी उसके बावजूदी मीठा के दिवाने यह जी जो सुकरोज ऑती है, विच रवाइन फ़र्म छूगत And this is found in ariated drank like Coca-Cola, Pepsi-Cola, ariated drinks So this is a thin profile of teeth on the enamel of the teeth Which then leads to dental plaque And in dental plaque there are bacteria presence Bacterial enzymes that secreted causes dental caries तो डॉक्टर साब से पूछना चाहेंगे कि टूथ प्रॉश हमें सुभा जिसे ऑविस एक रूटीन है बच्मन से सिखाई सुभा उटके कर रात को सोने से पहले कर तो इस एक तूब कर तो हमें मैंने यही सोना था कि I think जब सुभा आप करो तो आप नाश्टे के बाद दान तो आप नाश्टे से पहले तो सुभा उटके आप करते हैं तीक है उसके बाद आप नॉमली सुभा एवरी वान इस इन अहरी बल्कुर सुभा ताइम फटा फट गजर का है तो आप जूरी नहीं है कि नाश्टे के बाद टूथ पेस लगाएं गीले ब्रश के साथ ब्रश क बिष्ल आगे से डिवियेट नहीं करने चाहिए अगर वो डिवियेट कर लिए प्हाले तो इस मिन्स का आप की टेकनीक गलत है जैसे आपके साथ एक मौडल पड़ाव से आप थोड़ से आप बताएं कि इस तरह से तरह से तेकनीक क्या झाँ उनीच ए कि जूर जोर से दर और बच्चे भी आज़ इसी तरह से जल्दी जल्दी में टूट ब्रश करें यह जो लोर मॉडल है इसमें जो मैंने लाल निशान लगाई हुए इन एरिया को हमने क्लीन करने इन बिट्वीन देट तो यह जो अक्लूजल सर्फिस से इसको तो हम ऐसी ही साफ करेंगे ऑपर से यहां पर 45 के एंगल पर ब्रश को रहके उसको स्लाइटली ऐसे रूटेट करें एंदें बरिग एटाफ ठीक है एं सिमरली यह एक्षिन आपने इसके अंदर वाली साइज से करने आपके ब्रिग एटाफ यह जो सामने के चेह दांत है इनकी अंदर वाली सर्फिस आपने इस को ऐसे साफ करने क्या यह एक्षिन एन यह वाला इस नौ रेकमेंड़ित आप अच्छ आपवर्द यह एक्षिन एंदर रुटार टाइड करें आप यह जो मैंने एरिय अरियास अंदर सेंदर एंदर इस आपने पूड दूट करें इसे वो कार्व तो निए लिए निए आपने इसको एसे रखके ऐसे तरह अंदर एसे तरह थीक कर जूसामने के चे दानते हैं इनको अंदर से एसे और बार से एसे और सिमिलरी एक यह है कि यह है कि यह है कि यह थोड़ा चोटा होना चाहिए कि आपके लास्ट मोलस तक पॉंच जाए और डाकर साब मैं देखते हूं आज कल हर केमिस में इतने बड़ बड़ साइस के ब्रुष जो जाते हैं जो फोल बेंड बेंड बी हो जाते हैं ठकि शिक यह थोड़ उत्साइस सुनाय कि अविट चोटाव बच्टी जाय लिए लिए एक खोड़ी होता है यह थोड़ना गौटी बड़ै जा है कि इस ब्राव खते हैं ने को शाच जाय का तो सब ल्गार बचाइस कि ए मैं जब